अपनी जिन्दगी में हर किसी ने बोटल चड़ते वेल जरूर देखी होगी दोस्तों जब बोटल चड़ती है तो क्या चीजे होती है हमारी बोड़ी में हमारी बोड़ी कैसे रियक्ट करती है और बोटल क्यों चड़ाए जाती है देखा होगा हम ऑस्पिटल जाते हैं बहु क्यों नहीं घाता लोग Pacients खाना क्यों नहीं खाते डॉक्टर मना क्यों करते और जब बोतल रही होती उस जवरान को च्यों ठंडगने लगती है तो कुछ सवाल है और उसके बारे में आपका जानना बहुत ज़री है क्योंकि आपको भी पता है कभी आपके life में आपको बोटल लगी होगी या फिर आपके family में किसी को लगी होगी रिलेटिव में या पहचान में किसी को लगी होगी आपने जरूर देखाओंगा बोटल चड़ते वे थोडी knowledge इसके बारे में तक पहुच जाए और दोस्तों बैल आइकन को ज़रू दबाया करें ताकि आप तक वीडियो पहुचे और वीडियो को लाइक करें चलिए आगे बढ़ते हैं वीडियो को शुरू करते हैं तो दोस्तों यहां में बात कर रहा था आपसे की बोटल किस तरह की होती है दोस्तों बोटल जो होती है जब हमें कमजोरी हो जाती है जब या फिर एक्सिडेंट के बाद किसी को एक्सिडेंट होता है ब्लट का काफी ज्यादा लोस हो जाता है काफी बह जाता है उसके बाद कमजोरी आती है उस कमजोरी से बचने के लिए बोटल को लगाया जाता है या फिर ड अलुकोस के नहीं कि खुड्ड में रहा है और दोस्तों जब हमारी बोड़ी के अंदर खुड ही ग्लूकोस जा रहा है ब्लड में मिल रहा है और हमारी जो body requirement वो खुद ही पूरी हो रही है तो उसके लिए फिर हमें भार से खाने की बिल्कुल जरूरत नहीं है और साथ में क्या होता है दोस्तों जब हम multivitamin साथ मुसके injections ले लेते तो हमारी body को और जाधा तागत जो होती है energy जो हम food से लेते हैं वो हमें multivitamin injections के तुरू हमें मिल जाती हैं बहुत साथ डॉक्टर ने आपका आपने देख होगा बहुत से दॉक्तर बोटल के अंदर injections को मिलाते हैं तो उससे क्या होता है आपकी बॉड़ी की जो और दोस्तों आपका यह concept clear हो गया और दूसरे concept पर चलते हैं और बात करते हैं दोस्तों जब लेटे होते हैं और बहुत से लोग पूछते हैं कि बोटल को सिर्फ लेट के ही क्यूं लगाया जाता है तो दोस्तों में हमें किलियर यह करना चाहूंगो जब आपकी बोडी लेट तो आजसे भी हो सकता है कि आपकी बाइंस ब्लॉक हो जाए या फिर निकल जाय तो इस तरह की चीजे भी हो सकती है तो कोर्शन हमें यह द्यान रखना होता है कि और ध्यॉस न निकले न ब्लॉकिज हो ना फिर हमारी जो ड्रिप है उसकी स्पीड बड़े या कम हो तो यह चीजों का दिहान रखना पड़ता है इसलिए जरूरी है कि पेशन्ट का लेटर रहना बहुत जरूरी होता है और दोस्तों तीसी बात यहां पर मैं आप से करना चाहूंगा कि जब बोटल लगती है तो करती है बाहर के temperature को देखके तब होता है जो हमारी बोडी है वह मेंटेन करेगे 37 r t to दोस्तों क्या होता जै Vors for fighter लगाते हैं तो हमें नहीं पता hatten बोट्ल का टेंपरेचर क्या है जो इंदर इंजेक्शन मिलाए गहे हैं उसका टेंपरेचर क्या है तो वह वेरी करता है उससे होता क्या है हमारी बोट्ल अगदे ऑफ लगती है तो आपके तीसे कोशन गजबाब यह दोस्तों क्योंकि body temperature अलग होता है bottle temperature अलग होता है जिसके कारण हमें ठंड लग सकती है तो दोस्तों यह चीज़े थी बहुत basic जानकारी आप लोगों के लिए जानने ज़रूरी था तो आप कभी भी अपनी life में यह चीज़ फेस करेंगे तो आपको बहुत help मिलेगी इससे कि क इसने तरह की bottle होती है किस तरीके से लगाया जाता है क्या precautions लेना है क्योंकि दोस्तों प्रिकोशन इस better than cure मिलते हैं यूडियो के साथ दोस्तों अपना बहुत सारा प्यार इस वीडियो को दीजेगा और कमेंट कीजिए अगर आपको कुछ पूछना है यह बताना है मिलते है न्यू वीडियो के साथ दोस्तों तब तक के लिए धन्यवाद जेहिं दोस्तों